जय हिंद दोस्तों। देखिए, जो जो विद्यार्थी इंडिया पोस्ट की जो जीडीएस की वैकेंसी निकली थी, यदि आपने जीडीएस यानी gramin dak sewak का फॉर्म भरा है तो आपको इस वीडियो को अंत तक देख के जाना चाहिए, क्योंकि आज की इस वीडियो में आप लोगों को हम बहुत ही बड़ी-बड़ी बातें बताने वाले हैं। जैसे कि पहला क्वेश्चन, कंप्यूटर सर्टिफिकेट क्या ज़रूरी था या ज़रूरी है? यदि मेरा कंप्यूटर सर्टिफिकेट नहीं है या हम नहीं दिए हैं तो क्या मेरा फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा? कंप्यूटर सर्टिफिकेट ज़रूरी है क्या, एकदम देना ही पड़ेगा? इस टॉपिक पर हम लोग बात करेंगे। दूसरा पॉइंट है कि नया अप्लाई डेट, जो जो विद्यार्थी अप्लाई नहीं कर पाए हैं उनके लिए एक बहुत ही बड़ा मौका है, लेकिन सभी विद्यार्थी अप्लाई अब नहीं कर पाओगे, कुछ कुछ विद्यार्थी अभी अप्लाई कर सकते हैं, तो उसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। दूसरा पॉइंट। तीसरा पॉइंट है कि सिलेक्शन का प्रोसेस क्या रहने वाला है, इस टॉपिक पर भी हम लोग बात करेंगे। चौथा पॉइंट है दोस्तों कि रिजल्ट कब आएगा, मेरिट लिस्ट कब आएगा, लिस्ट कब आएगा, यहां पर लिखें, ठीक है। मतलब सिलेक्शन का फाइनल मतलब जो प्रोसीजर है वो कब तक कंप्लीट हो जाएगा, आपका रिजल्ट किस महीने जारी किया जाएगा, इस वीडियो में आपको बताएंगे। इसके बाद पांचवा पॉइंट है कि स्टेट वाइज सुरक्षित टेंथ का परसेंटेज क्या रहने वाला है, कितना परसेंटेज टेंथ में यदि किसी विद्यार्थी का है तो उसका सिलेक्शन हो जाएगा, कितने परसेंटेज पर वो सिक्योर है, आज के इस वीडियो में आपको हम ये भी बताएंगे। इसके बाद हम लोग बात करेंगे छह नंबर में कि कट ऑफ 2022 कितना होगा, 2022 का कट ऑफ कितना रहने वाला है, कितना परसेंटेज है तो आपका हो जाना चाहिए, ठीक है। इस वीडियो में आपको हम बताएंगे, क्योंकि एग्जाम तो होगा नहीं, इस पे डायरेक्ट आपका मैट्रिक का मार्कशीट देखेगा, परसेंटेज देखेगा, आपका सिलेक्शन हो जाएगा। समझ में आ गया। और नेक्स्ट पॉइंट है कि कैसे पता चलेगा कि मेरा रिजेक्ट हो गया कि सेलेक्ट हो गया, कि मेरा फॉर्म रिजेक्ट हो गया या सेलेक्ट हो गया। इसलिए हम यहाँ लिखे हैं कि कैसे पता चलेगा कि रिजेक्शन हुआ या सिलेक्शन हुआ। इस वीडियो में आपको ये सारी बातें हम आपको बताएंगे। तो यदि आप इन सारी बातों को जानना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, बुझना चाहते हैं, तो आपको इस वीडियो को लास्ट तक देख के जाना चाहिए। तो चलिए फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं और एक एक पॉइंट को हम लोग देख लेते हैं। देखिए, सबसे पहला पॉइंट है कि क्या कंप्यूटर सर्टिफिकेट ज़रूरी है या नहीं ज़रूरी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि ऑफिशियल वेबसाइट में जो नोटिफिकेशन दिया गया था जीडीएस पोस्ट के लिए, उस पे पॉइंट नंबर 19 में देखिए आप लोग क्या लिखा हुआ है। इस पॉइंट में स्पष्ट लिखा हुआ है कि आपका कंप्यूटर में काम करने का ज्ञान होना चाहिए, आपको कंप्यूटर चलाना आना चाहिए, मतलब कंप्यूटर की नॉलेज होनी चाहिए। ऐसा बिल्कुल नहीं लिखा है कि कंप्यूटर का सर्टिफिकेट आपको देना पड़ेगा, ऐसा इस पे नहीं लिखा। और यदि आप कंप्यूटर का नॉलेज आपका नहीं भी है फिर भी आप भर दिए ना फॉर्म को, आपको कंप्यूटर का ट्रेनिंग भी देगा। जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा तब आपको कंप्यूटर में सिखाएगा कि कैसे क्या काम करना है, जैसे I P P जो है उस पर कैसे काम करोगे, पोस्ट ऑफिस में कौन कौन से सॉफ्टवेयर में काम होता है, कंप्यूटर को कैसे ऑपरेट किया जाता है, ये सारी चीज़ें आपको बाद में सिखाएगा। उस पर सर्टिफिकेट का कोई भी डिमांड नहीं किया गया है, सिर्फ लिखा है कि कंप्यूटर में आपका नॉलेज होना चाहिए, कंप्यूटर का थोड़ा बहुत जो है ज्ञान आपको होना चाहिए। तो यहाँ ये क्लियर हो गया कि कंप्यूटर सर्टिफिकेट नहीं मांगा है, कंप्यूटर का नॉलेज मांगा है। यदि आपका नॉलेज नहीं भी है तो आपको सिखाया जाएगा और अभी आप सीख ही जाओगे धीरे धीरे। तो जब तक रिजल्ट आएगा तब तक आप कंप्यूटर धीरे धीरे सीखिए, और यदि नहीं सीख पा रहे हैं तो आपको सिलेक्शन के बाद आपको सिखाया जाएगा। कंप्यूटर सर्टिफिकेट आपकी सिलेक्शन को नहीं रोक सकता, ठीक है। कंप्यूटर सर्टिफिकेट आपका सिलेक्शन में कोई भी बाधा इस पे बनने वाला नहीं है। समझ में आ गया? तो कंप्यूटर सर्टिफिकेट ज़रूरी इस पे नहीं है और आपका कंप्यूटर सर्टिफिकेट के कारण आपका फॉर्म जो है रिजेक्ट नहीं होगा। समझ में आ गया? चलिए दूसरा पॉइंट है कि नया अप्लाई डेट। तो देखिए इस पोर्टल में एक नया डेट दिया गया है कि 6 जून से लेकर के 5 जुलाई तक, 6 जून से 5 जुलाई तक रजिस्ट्रेशन होगा, लेकिन किन छात्रों का? ओनली पीडब्ल्यूडी छात्रों का, ठीक है। तो जितने भी पीडब्ल्यूडी स्टूडेंट हैं वो अप्लाई कर पाएंगे। 6 जून से लेकर के 5 जुलाई तक उनके लिए पोर्टल खुला रहेगा जीडीएस के लिए। तो आप इस बीच में फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो, लेकिन सभी विद्यार्थी अप्लाई नहीं कर सकते। अब समझ में आ गया, सिर्फ पीडब्ल्यूडी विद्यार्थी ही अब अप्लाई कर पाओगे, ठीक है। कब से कब तक? 6 जून से लेकर के 6/6/2022 से लेकर के 5/7/2022 तक, ठीक है। ओनली पीडब्ल्यूडी विद्यार्थी अप्लाई कर पाएंगे। समझ में आ गया? चलिए 3 नंबर पॉइंट है कि सिलेक्शन का प्रोसेस क्या है। तो सिलेक्शन का प्रोसेस हम आपको कई बार वीडियोस में बता चुके हैं कि टेंथ का परसेंटेज के हिसाब से आपका सिलेक्शन होगा, ठीक है। मान लेते हैं कोई एक पोस्ट ऑफिस है, मान लेते हैं ए है, ठीक है, और यहाँ पर मान लेते हैं यदि सीट आपका एक ही सीट है, ठीक है, आपका यहाँ पे एक ही सीट है डाक सेवक का, समझ में आ गया, मतलब जीडीएस का सीट है। तो यहाँ पर जो होगा, जैसे मान लेते हैं कोई अप्लाई कर दिया बहत्तर परसेंट वाला, कोई छिहत्तर परसेंट वाला, कोई अठहत्तर परसेंट वाला और कोई उनासी परसेंट वाला, तो यहाँ पर जो सिलेक्शन होगा दोस्तों वो उनासी परसेंट वाला का ही सिर्फ होगा। समझ में आ रहा है? और यदि यहाँ पर कोई अस्सी परसेंट वाला घुस जाएगा आकर के, वो भी अप्लाई किया होगा तो उसका सिलेक्शन हो जाएगा। तो डिपेंड करता है कि आपने जहां से अप्लाई किया है, आपने जो जो प्रेफरेंस दिया है उस जगह से कितने विद्यार्थियों ने अप्लाई किया और उस जगह से अप्लाई करने वाले विद्यार्थियों का परसेंटेज कितना था, ये तो आपको नहीं पता। तो सिलेक्शन का यही प्रोसेस है कि आपका जो है टेंथ का सिर्फ मार्क्स देखेगा, टेंथ का परसेंटेज देखेगा, अदरवाइज कुछ भी नहीं देखेगा। Is that clear? तो यहां तक आप लोगों को समझ में आ गया। चलिए अब नेक्स्ट पॉइंट है, चौथा नंबर पॉइंट है दोस्तों कि रिजल्ट और मेरिट लिस्ट कब आएगा। तो ध्यान दीजिए, सबसे पहले आप लोगों ने जो फॉर्म अप्लाई किया है तो डायरेक्ट रिजल्ट तो नहीं बनाएगा, सीधा सबसे पहले आप लोगों का स्क्रूटनी किया जाएगा। जो आपने फॉर्म भर के दिया है, आपका मार्कशीट में कुछ और है, आपने भर दिया है कुछ और, बहुत सारे ऐसे फॉर्म भी होंगे, तो ऐसे फॉर्म रिजेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। बहुत सारे सीबीएसई बोर्ड के विद्यार्थी हैं, उनका अलग ही सिस्टम है, ग्रेड वाला है वो परसेंटेज भर दिया, गलत ढंग से निकाल दिया, वहाँ आ रहा था 80 परसेंट वो भर दिया है बेरासी परसेंट। इस तरह बहुत सारे विद्यार्थी मिस्टेक कर गए हैं और बहुत सारे विद्यार्थियों का तो नाम गलत है तो मार्कशीट में अलग नाम है, यहाँ कुछ और भर दिया, तो ऐसे फॉर्म रिजेक्ट हो जाएंगे। समझ में आ रहा है? तो ये सारा चीज चेक होगा फिर रिजल्ट आएगा। तो इसको कहते हैं स्क्रूटनी करना। समझ में आ गया? तो सबसे पहले तो जो फ्रेश कैंडिडेट है उनका स्क्रूटनी होगा, और ये जो अभी नया डेट दिया है पाँच जुलाई तक तो अप्लाई ही होगा, फिर इसका भी स्क्रूटनी होगा और बाद में दोनों का मिला करके रिजल्ट आएगा। तो इस हिसाब से आप समझ सकते हो कि इंडिया पोस्ट ने पहले ही बता रखा था कि 15 नवंबर तक सारा चीज़ हम क्लियर करेंगे, 15 नवंबर तक ये क्लियर हो जाएगा। तो जुलाई तक तो फॉर्म ही अप्लाई हो रहा है, अगस्त तक मान लेते हैं आपका स्क्रूटनी हो जाएगा, तो उम्मीद है कि सितंबर तक आपका रिजल्ट आ जाएगा। कब आएगा? सितंबर तक आपका रिजल्ट आने का मैक्सिमम पॉसिबिलिटीज है और आ ही जाना चाहिए सितंबर तक। समझ में आ गया? तो ये कोई ऑफिशियल डेट नहीं है, आपको हम बता रहे हैं पिछले सालों के रिजल्ट्स को देख करके कि पिछले बार तीन चार पाँच महीना भी लगा था, तो हो सकता है इस बार जल्दी आ जाए, क्योंकि इस बार सिचुएशन जो है कोविड वगैरह का नहीं है। समझ में आ रहा है? तो हो सकता है जल्दी आपका रिजल्ट प्रकाशित कर दिया जाए, लेकिन अगस्त सितंबर से पहले आपका रिजल्ट नहीं आएगा। समझ में आ गया? चलिए इसके बाद नेक्स्ट बात करें, देखिए स्टेट वाइज सुरक्षित टेंथ का परसेंटेज कितना है। सुरक्षित, सिक्योर कि हाँ मेरा होने का उम्मीद है, हम रिजल्ट का वेट कर सकते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, यदि आपका सीट कितना था टोटल याद है ना, अड़तीस हजार नौ सौ छब्बीस सीट के लिए वैकेंसी निकला था, तो काफी ज्यादा सीट था। तो इस बार यदि आपका टेंथ का परसेंटेज जो है मोर देन 80 परसेंट है आपका, ठीक है, 80 परसेंट से ज्यादा यदि आपका परसेंटेज है तो आप रिजल्ट का वेट कर सकते हो, ठीक है, आपका होने का पॉसिबिलिटीज है, ठीक है। हो सकता है जहां से आपने अप्लाई किया हो वहां से बहुत कम विद्यार्थियों ने अप्लाई किया हो और उन लोगों का परसेंटेज बहुत कम है और आपका अठहत्तर परसेंट है और उन लोगों का चौंसठ पैंसठ परसेंट है, तो आपका हो जाएगा, ठीक है। डिपेंड करता है कि उस लोकेशन से, उस जगह से, उस पोस्ट ऑफिस से कितने लोगों ने फॉर्म को भरा है। तो यदि आपका मोर देन 80 परसेंट मार्क्स है तो आप इसका रिजल्ट का वेट कीजिए, आपका होने का उम्मीद मैक्सिमम है कि हो सकता है, ठीक है। लेकिन आप लोगों ने तो पिछला रिजल्ट देखा ही होगा कि 90 परसेंट प्लस वालों का ही सिलेक्शन हुआ और बहुत पचासी परसेंट छियासी परसेंट वालों का भी सिलेक्शन होता है। तो इस बार सीट ज़्यादा है, इस बार थोड़ा सा कट ऑफ कम भी रह सकता है, तो इस बार कुछ भी हो सकता है, ये अभी कहा नहीं जा सकता, समझ में आ गया। तो यदि आपका मोर देन एट्टी परसेंट है then you can wait for the result, ठीक है। Now coming to the next point, देखिए छह नंबर में है कि कट ऑफ 2022 का कितना जाएगा। तो पिछला बार देखा आप लोगों ने कि कट ऑफ कितना गया था, संतानवे परसेंट, अंठानवे परसेंट, कहीं देख रहे हैं बिरानवे परसेंट से उठाया है, कहीं छियासी, कहीं नवासी परसेंट से उठाया है। तो हम तो यही कहेंगे कि कट ऑफ जो है दोस्तों, आप ध्यान दीजिएगा कि यदि आपका 80 परसेंट से लेकर के ठीक है, आगे जितना भी है प्लस में तो आपका होने का उम्मीद है, ठीक है, आपके होने का चांस है, नहीं भी हो सकता है, 50-50% चांस मान सकते हो, लेकिन जिसका 90% प्लस है उसका तो कंफर्म चांस है कि लगभग आपका 90% चांस है कि हो ही जाएगा, 90% प्लस वालों का। लेकिन 80% जिसका प्लस है उनका हो सकता है 50% ना भी हो, 50% हो भी जाए, लेकिन ये डिपेंड करता है कि आपने कहाँ से फॉर्म फिलअप किया है और वहाँ पर कितने परसेंटेज वालों ने फॉर्म को भरा है। समझ में आ गया? तो कट ऑफ इतना ही जाने वाला है, 80% प्लस 90% प्लस, यही लगभग कट ऑफ रहेगा। तो जिनका भी इतना परसेंटेज है आप इंतजार जरूर कीजिएगा। इसके बाद बात करें कैसे पता चलेगा कि रिजेक्ट हुआ कि सेलेक्ट हुआ, तो ध्यान दीजिए, यदि रिजेक्ट होगा या फिर सेलेक्ट होगा तो आपके ईमेल में और आपके मोबाइल नंबर में मैसेज आएगा इंडिया पोस्ट की तरफ से कि आपका फॉर्म रिजेक्ट हो गया या फिर आपका सिलेक्शन हो गया। सिलेक्शन होगा तब तो रिजल्ट देख ही लोगे, लेकिन फॉर्म रिजेक्ट हो जाता है तब आपका मैसेज आएगा कि your form has been rejected due to this reason, इस रीज़न के कारण आपके फॉर्म को रिजेक्ट कर दिया गया है। तो जो भी होगा रिजेक्शन लिस्ट आएगा, सिलेक्शन लिस्ट आएगा, तो हम आपको ज़रूर इन्फॉर्म करेंगे। तो आप सभी विद्यार्थियों से हम पूछना चाहते हैं कि आपका कितना परसेंटेज था और आपने कहाँ से अप्लाई किया था, आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और मेरा एक ब्लॉग चैनल भी है, तो क्या आप लोग मुझे सपोर्ट कीजिएगा? यदि सपोर्ट कीजिएगा तो कर दीजिएगा। चैनल का नाम है मोहन ब्लॉग्स, यूट्यूब में सर्च कीजिएगा और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी हम डाल दिए हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।